सूप्रभाद बच्चों कैसे हैं आप सब? मिशन शिक्षक समवाद के इस वीडियो में आपका स्वागत है आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण के अंतरगत सर्वनाम बच्चों सर्वनाम को एक उधारन के माध्यम से समस्ते हैं रीटा कच्छा 6 में पढ़ती है रीटा प्रति दिन स्कूल जाती है रीटा के भाई का नाम सौरभ है रीटा के पिता जी एक बैंक में काम करते हैं रीटा को सभी प्यार करते हैं उपर दिये वाक्यों में रीटा संग्या शब्द का 5 बार प्रयोग हुआ है यह अटपटा सा लग रहा है इन वाक्यों को अगर हम इस प्रकार लिखे रीटा कप्छा 6 में पड़ती है वह प्रती दिन स्कूल जाती है उसके भाई का नाम सौरव है उसके पिता जी एक बैंक में काम करते है उसको सभी प्यार करते है इस प्रकार रीटा शब्द एक ही बार आया है उसके लिए वह उसके उसको सर्वनामों का प्रयोग हुआ है इन सर्वनामों के प्रयोग से भाषा, सहज, सरल और स्पष्ट प्रतित हो रही है सर्वनाम की परिभाषा जो शब्द संग्या की स्थान पर प्रयोग किये जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं जैसे मैं, हम, वह, उसका इत्यादी सर्वनाम शब्दों का प्रयोग संग्या शब्दों के दोराओं से बचने के लिए किया जाता है अनुच्छेद में बार बार एक ही संग्या शब्द का प्रयोग करने से भाषा की सुन्दर्ता कम हो जाती है संग्या शब्दों के स्थान पर सर्वनाम शब्दों भाषा को गति प्रदान कर उसे सजीव तथा लचिला बनाता है प्यारे बच्चों, अब अभ्यास कारी को करके अपने स्कूल के वाटसप डूप में चरूर भेजिए अगले सब्ता हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार